नमस्कार में हूं अरियम सोनी और आप मेरे साथ देख रहे हैं खबर्टिन 4 नियो शुरुआत करते हैं आज की तास्तरेन खबरों के साथ भवानी मंटी पेशनों बेरागी यह वा समीती समाज द्वारा शंत श्री एगजाराट बालगदाज जी माराज के सानी दिमे रववार को गुरुपुण निमा पर्व मनाएगा समाज सदस से दूरगेश बेरागी ने बताया कि कारेकरम का आयोजन कालवाइस्तान हनुमान मंदिर पस सुबह 11 बजे आयोजित होगा इस दोरान विबिन धारविक कारेकरम आयोजित होंगे जिसमें बगवान चारबुजानात हनुमान जी वा माता जी की पूजा की जाएगी जिसके बचात श्री 1008 बालक दाज जी महराज के चंड़ों की पूजा करते हुए महारती कर प्रसादी का वित्र किया जाएगा कारेकरम को लेकर युवासीमिती द्वारा तैयारी पूर्ण कर ली गई है भारत विकास परिशत के नेतदान प्रभारी हैं शाइन इंडिया फाउंडेशन के जोती मित्र ने बताया कि नेतदान और नेतदान संकल्प के समाचारों के कारण लोगों में लगाता बढ़ती जा रही है अलगलक प्रसंगों को नेतदान का संकल्प के साथ मनाने का चलन देखने को मिल रहा है इसकरम में शुक्रवार को नाराण खेडा गाउं निवासी सूरज में गवाल के द्वारा अपने पुत्र के जनम दिन को साथ पतनी नेतदान का संकल्प पले कर मनाया कर प्रेणा इस्पत कारी किया मवानिमेंडी ओपरेशन जागरती अभियान के ताथ थाना दिकारी रमेश मिना द्वारा मादिमिक विध्याले सूलिया एवं घटोद में विध्यारतियों को कानून सम्मधित जान करे दी गई वेज दोरान सियाई मिना ने बालक बालिकाओं को 500 अधिनियम भारतिय नियाय सहींता 2023 भारती शाक के ए अधिनियम 2023 भारति नागरिक स्रक्षा सहींता 2023 के बारे में विस्तार पूर्वक जान करी दी उन्होंने स्कूल की छात्राओं से कहा कि किसी भी प्रकार की समश्य होने पर बालिकाएं सीधा सम्मधित थाने में अगर महीला कॉंस्टेबल से शिकायत कर सकती है विज दोरान महीला अप्तियाचार सम्मधित जानकारी भी प्रदान की एवं बाल विवा कानूनी अपराद हैं बतलाते हुए इसका विरोध करने की सला भी दी महिश हात्रों को याताया थम्मंदित जानकरी दी गई इस आउसर पर पुलिस व व विध्यारतियों के आपती सम्वास से नए कानून के विविन पहलूओं के बारे में जानकरी साजा की गई जालावारन पिचोत्तरवा जीला इस्तरी वन महुस सव कारिकरम शुक्रवार को पुरु मुख्य मंतरी एवं विधान सवाशेत जालरा पाटन विदायक वसुन्दरा राजे के मुक्यातित एवं जालावार बारा सांसाद दुश्यन सिंग की अध्यक्षता में मंगलनात प पहाड़ी के विकास है तू पोदारोपन के कारिक को व्रत रूप देने है तू सबी सयोगी अधिकारियों कर्मशारियों स्वयम सेवी संसताओं समासेवियों सहीत मोजूत राज की एवं नीजी विध्यालों के चातर चात्राओं का आभार व्यक्त किया उन्हेंने कहा कि व बगानी थानाथ शेत्र के खटकड गाओं में आज सुबह एक 55 वर्षी अधेर विक्ति की को खेत पर जहरी लिजीविक के काट लेने से मोथ हो गई जानकर देते हुए थानादिगारी रामेश्व प्रिसाद मिर्णा ने बताया कि मांगो पुत्र नन सिंग जादी राजपुत्र उम्र 55 साल निवासी खटकड अपने ही केट पर गया हुआ था जिसे कोट के आड में चिपकर बेठे एक जहरी लिजीव ने काट लिया जिसे वह अचेत हो गया जिसे आसपास उपस्तित लोग बगानी सामूदा एक स्वास्त केंद्र में लेकर आये जहां डॉक्टरों द्वारा उसे प्रतम दश्टियां मरत गोशित कर दिया वहीं पुलिस ने पहुचकर पंचनामा तेयार किया और डॉक्टरों द्वारा पो रख्षा का संकल पलिया विसा उसर पर सरपंच इसवर सिंग समराट जिला परिशा सदस्य भगवानलाल मेगवाल पीओ मनोच कुमार मिना अध्याबग नार्यान सिंग नर्शे राम हंचराज बिरम मेगवाल गंगाराम संजे कुमार शिव नार्यान गुजर पिटी आइ जस्वन सिंग सहीत विध्या लेकर चात चात रहें उपस्तित रहें जलावाड कोटवाली पुलिस ने बताया कि कोटवाली शेत्र के बालगडग निवाव निवासी 48 वर्षी डीपचन पुत्र उदालाल वुदवार शाम को घर से निकला था उसके बाद ही वच्देर रात पुलिस ने बताया कि उनको सूचना मिली थी कि रेल की पट्री के पर एक व्यक्ति का शोव पड़ा हुआ है इस पर पुलिस ने मौके पर पहुंच का शोव को अस्पताल की मोर्चिन में लेकर आए जहां पर उसकी सिनाक्त बालगड गाउन इवासी दीपचन पुत्र उद जेंद्र रावत पिछले कई मैनों से विद्यूत काम का काम समय पर नहीं करता था और ग्रामिनों से कुछ कहते तो उनसे अबद्र बाशा में बात करता था जिससे नाराज ग्रामिन लाममध हो गए और गाउं के सरपंच प्रतिनिदी रामदयाल धाकड के साथ धाम नंदिवान के बलाई खेडा गाउं के समय शाष्की भूमी पर हो रहे तिक्रमिन को लेकर ग्राम कि शेतान सिंग वह उसके परिवार द्वारा बताया गया कि विगत 40 वर्सों से उक्त भूमी का उप्योग मेरे वह मेरे परिवार के द्वारा किया जा रहा था लेकिन गाउं के ही केलास पिता लक्ष्मण एवं बबलू पिता लक्ष्मण वह अन्नि लोगों द्वारा उक्त शाष्की भूमी पर जबरन कब जाकर तार फेंसिंग कर दी जब मेरे वह मेरे परिवार के द्वारा इसका विरोत किया गया तो उक्त व्यक्तियों द्वारा मुझे वह मेरे परिवार को जान से मानने की दम की दी गई मंसोर का ड्रीन प्रोजेक्ट दादा दादी पार्क इस इस्तिका जीता जाकता हो दारण है करोडो रुपे खर्च होने के बावजूत यह पार्क आज भी उजाड़ पड़ा है नगरपालिका के अधिकारियों ने इस पार्क को माननो मूँ मोड लिया है और पार्क के नाम पर खर्च की गई राशिका दुरूपयोग किया जा रहा है नगर की जनता नगरपालिका को टेक्स के रोप में मोटी रखम देती हैं लेकिन इसके बदले में उन्हें अच्छे पार्क और साफ सुत्र बगीचे नहीं मिलते हैं नगरपालिका परिशद नगर के विकास पर ध्यान नहीं देती और अधिकारी केवल कागजी कामों में उल्जे रहते हैं जनपती निदी विकास की बात तो ज़रू करते हैं लेकिन धरातल पर जाकर समस्चाव को देखने का प्रहास नहीं करते हैं मंजोशेर सहीत अंचल में बारिश के लिए लोगों का अजब गजब टोने टोटका करने के मामला सामने आने लेगें जिससे लोगों ने मुक्तिदाम इस्तित्प शम्शान के अंदर गधों से बुवाई करवाई इतना ही नहीं शहर के निताजी को गदे पर बिठा कर भी गुमाया दरसल अच्छी वारिश के लिए यह टोटका है और दावा है कि इस टोटके के बाद शो प्रतिश्चत बारिश होगी इतना ही नहीं इस टोटके के बाद अगर बारिश अच्छी होती है तो गदे को बाद में गुलाब जामुन भी खाएगा बता दे कि जहां एक और देश का आदा इस्सा इन दिनों बाड़ और बारिश के बरबादी जहल रहा है तो वही मद्देश का मनसोर जीला में सूके के गगार पर है हालात यह है कि लोग अब बारिश के लिए तरह तरह के जतन और टोटके कर रहे हैं तस्विरे मुक्तिदा झाल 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 हमारा पता है झाल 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 झाल